बहुत कम लोग ही जानते हैं रंगोली बनाने से क्या होता है। आइए जानते हैं रंगोली बनाने से क्या होता है। त्रेता युग में रंगोली बनाने की परंपरा शुरू हुई थी, जबकि ऐसा नहीं है। रंगोली बनाने के पीछे का काफ़ी धार्मिक महत्व भी है और ऐसा कहा जाता है कि रंगोली बनाने से नकारात्मकता का नाश होता है और सकारात्मक ऊर्जाएँ सक्रिय हो जाती हैं। ज्योतिषाचार्य मनोहर आचार्य बताते हैं कि रंगोली के माध्यम से देवी देवता का घरों में आगमन होता है, इसलिए रंगोली बनाने से बहुत ही लाभ होता है। जब भी समय मिले तो कोई भी तीज त्योहार, कार्यक्रम, स्कूल, कॉलेज, घर में हो, रंगोली बनाकर आनंद ज़रूर लें। रंगोली डिजाइन कितने प्रकार के होते हैं, ऐसा भी पूछा जाता है। इसलिए रंगोली दो प्रकार से बनाई जाती है, सूखी और गीली। दोनों में एक मुस्तहस्त से और दूसरी बिंदुओं को जोड़कर बनाई जाती है। बिंदुओं को जोड़कर बनाई जाने वाली रंगोली के लिए सबसे पहले सफ़ेद रंग से ज़मीन पर किसी विशेष आकार में निश्चित बिंदु बनाए जाते हैं। फिर उन बिंदुओं को मिलाते हुए एक सुंदर आकृति आकार ले लेती है। फिर हम रंगोली बनाते हैं। वैसे तो रंगोली कई प्रकार के बनाए जाते हैं, लेकिन दो प्रकार से फेमस है। सभी स्टूडेंट्स जो रंगोली बनाना चाहते हैं, वे लोग इस रंगोली को देखकर अच्छी अच्छी रंगोली बनाकर अपने कॉलेज में अच्छा स्थान पा सकते हैं। Aryavart Institute में दुर्गा पूजा के अवसर पर अनेकों रंगोलियाँ बनाकर छात्र छात्राओं ने कई इनाम भी जीते हैं। उन छात्रों का मंगल हो।